है दोस्तों हमारे YouTube चैनल स्टडी टिप्स पर। आशा करता हूँ कि आप अपने और अपने परिवार का ख्याल रख रहे होंगे। दोस्तों, तमाम बुरी खबर के बीच कुछ अच्छी खबर अच्छी खबर निकल कर आ रही है, जिस खबर को मैं आप लोगों के साथ साझा करने के लिए आपके सामने हाजिर हुआ दोस्तों कि आखिर वो खबर क्या है और WHO ने क्या कहा है, वो अच्छी खबर क्या है। चलिए तो हम लोग देखते हैं कि जो बीते हफ्तों में भारत में कोरोना के मामलों में तेरह फीसदी की कमी आई है। कितनी की कमी आई है? तेरह फीसदी की कमी आई है। WHO ने बताया है, WHO ने बताया है कि भारत में बीते हफ्तों कोरोना संक्रमण के मामलों में तेरह फीसदी की कमी देखी गई है, जो कि अच्छे संकेत है दोस्तों। तो तमाम बुरी खबरों के बीच ये कुछ अच्छी खबर निकल कर आई है, जो कि WHO ने कहा है और मैं ये खबर आप लोगों के सामने लेकर आया हूँ। दुनिया भर की बात करें तो दुनिया भर में बारह फीसदी की कमी आई है इस हफ्ते। और हालाँकि ये WHO ने कहा है कि भा-, भारत में कम संक्रमण का दर कम हुआ है, लेकिन अभी भी भारत दुनिया में सबसे अधिक संक्रमण के मामले में यहाँ दर्ज किए गए हैं दोस्तों, संक्रमण के मामले दर्ज किए गए हैं। तो अगर बात करें बात करें विश्व वर्ल्ड लेवल पर, विश्व लेवल पर कि किस कितना क्या कहाँ का संक्रमण दर है, भारत में कितना संक्रमण दर है, तो जो विश्व स्वास्थ्य संगठन है दोस्तों, जो WHO है, तो 16 मई यानी कि जो 16 मई तक के जो रिपोर्ट को, जो अपडेटेड रिपोर्ट है, उसके आधार पर, उसके आधार पर WHO ने कहा है कि जो भारत में अगर इस हफ्ते में बात किया जाए तो कुल 48 लाख मामले, कुल 48 लाख नए मामले आए हैं दोस्तों वैश्विक स्तर पर, ठीक है, और छियासी हजार नए मौत हुए हैं। 16 मई तक की बात करें तो 48 लाख मामले नए आए हैं और छियासी हजार मौतें हुई हैं, जो कि कुछ कम है दोस्तों पिछले हफ्ते के मुकाबले। और पूरी दुनिया भर में मैंने बता दिया कि बारह फीसदी की कमी आई है, तो पिछले हफ्ते के मुकाबले कम है। लेकिन भारत में अगर बात करें कि भारत में जो संक्रमण का दर है, अगर बात करें कुल संक्रमण का दर, तो जो डेवलप्ड कंट्री है उससे यहाँ पर संक्रमण का दर कम है, लेकिन यहाँ पर लोगों की मरने की संख्या, यहाँ पर संक्रमित व्यक्तियों की संख्या बहुत ज़्यादा देखने को मिल रही है। वो इसीलिए कि यहाँ की आबादी जो है दोस्तों वो बहुत ज़्यादा है। ये देख रहे हैं यहाँ की आबादी क्या है, और देशों के मुकाबले में बहुत ज़्यादा है। इस कारण से यहाँ पर संक्रमण की दर कम होने के बावजूद भी यहाँ आंकड़े कुछ ज़्यादा ही दिखा रहे हैं। अगर बात करें कि भारत में कितने प्रतिशत लोग संक्रमित हुए हैं कुल जनसंख्या के, तो भारत में 1.8 फीसदी लोग ही संक्रमित हुए हैं, 1.8 फीसदी लोग ही संक्रमित हुए हैं। वही बात करें अगर अमेरिका में तो दस पॉइंट एक दशमलव दस पॉइंट एक फीसदी लोग अमेरिका में संक्रमित हुए हैं बीते हफ्ते। और अगर बात करें ब्राजील की, तो ब्राजील में सात पॉइंट तीन दस फीसदी लोग संक्रमित हुए हैं वहाँ के जनसंख्या के मुकाबले दोस्तों। और अगर बात करें रूस की तो रूस में 3.4 फीसदी, जर्मनी में 4.3 फीसदी और कोलंबिया में 6.1 फीसदी। तो इससे देखकर पता चलता है कि जो भारत में संक्रमण का दर कम है, लेकिन चूंकि यहाँ पर जनसंख्या बहुत ज़्यादा है, जनसंख्या बहुत ज़्यादा होने के कारण यह भी भारत में कोरोना संक्रमित व्यक्तियों की संख्या सबसे अधिक दर्ज की गई है दोस्तों। लेकिन बीते हफ्ते 16 मई तक के रिपोर्ट के अनुसार यहाँ पर कुछ कमी देखी गई है, जो कि एक अच्छी खबर है और मैं ये खबर आप लोगों के लिए लेकर आया हूँ। फिर भी आप लोगों को क्या करना है, सेफ रहना है अपने परिवार के साथ और एक ही काम करना है कि वैक्सीनेशन करवाना है, सभी को अपना वैक्सीनेशन करवाना है दोस्तों। जो वैक्सीनेशन है सरकार के द्वारा मुफ्त दी जा रही है, आप लोग वैक्सीनेशन अपना अपना जरूर करें और मास्क का प्रयोग करें, बाहर बिना कोई ज़रूरी काम के ना जाएं दोस्तों। बस बस इसी दुआ के साथ आपसे अगले कुछ इंटरेस्टिंग कुछ अगले कुछ जान, नई जानकारी के साथ आप लोगों के सामने हाजिर होता हूं। और तब तक के लिए अलविदा दोस्तों।